Hello friends, welcome to Quant Study. कैसे हैं आप सब? आज हम करने जा रहे हैं शुरू हमारा हाई लेवल क्वांट मेंस के लिए। अभी रिसेंटली जो एग्ज़ाम होने वाले हैं वो हैं RRB PO और क्लर्क के मेंस। ठीक है, ये चीज़ ठीक है। तो हम इसके लिए करेंगे हमारे हाई लेवल जो क्वेश्चंस होंगे मैथ्स के, ये सब चैप्टर मिक्स्ड होंगे। इसमें कोई ऐसा नहीं है कि पहले मैं आपको एजीज के ही हाई लेवल कराऊंगा या फिर रेशियो प्रोपोर्शन के हाई लेवल कराऊंगा, ये सब मिक्स होंगे। कोई भी क्वेश्चन आ जाएगा किसी भी चैप्टर का और हम उसे सॉल्व करेंगे। ठीक है, शुरू करने से पहले मैं चाहूँगा कि आप हमें हमारे यूट्यूब चैनल पर सब्सक्राइब कीजिए। इसके अलावा हम Facebook और INSTAGRAM पर भी एक्टिव हैं, जल्दी से हमें हर जगह फॉलो कर लीजिए और किसी भी अपडेट को मिस मत कीजिए। तो शुरू करते हैं आज का हमारा सेशन जो कि है मेंस लेवल के क्वेश्चन क्वांट के। पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, बिना किसी देर के हम इसे शुरू करेंगे। अगर आप इसे ट्राई करना चाहते हैं तो वीडियो को पॉज कीजिए और इस क्वेश्चन को ट्राई कीजिए। सो हम इस क्वेश्चन को सॉल्व करना शुरू करेंगे। देखने में ही पता चल रहा है कि ये time एंड वर्क चैप्टर का क्वेश्चन है, है ना। ए एंड बी लिखा हुआ है वर्किंग इन सम डेज, तो ये time एंड वर्क चैप्टर का क्वेश्चन है। सो, वही कंसेप्ट लगाकर हम इस क्वेश्चन को सॉल्व करना शुरू करेंगे। A and B working together can do a work in nine days, यानी कि ए प्लस बी जो है वो नाइन डेज में एक काम को खत्म कर रहे हैं। B and C working together can do the same work in twelve days, तो बी और सी ट्वेल्व डेज में काम, काम को खत्म कर रहे हैं। हम लेंगे हमारा टोटल वर्क जो कि होगा इनका एलसीएम, और ट्वेल्व और नाइन का एलसीएम हो जाएगा थर्टी सिक्स। ठीक है, तो थर्टी सिक्स आ गया इनका एलसीएम जो कि होगा इनका टोटल वर्क। यहां हमने लिख दिया थर्टी सिक्स। अब आती है बात एफिशिएंसी की। मैंने आपको बताया था कि जितनी भी कैलकुलेशंस होती है वो होती है एफिशिएंसी पे। तो जब हम थर्टी सिक्स को नाइन से डिवाइड करेंगे, हमारे पास जो एफिशिएंसी आएगी ए प्लस बी की वो होगी फोर। ठीक है, सिमिलरली थर्टी सिक्स को हम ट्वेल्व से डिवाइड करेंगे तो बी प्लस सी की एफिशिएंसी आएगी हमारे पास थ्री। इतनी चीज आ गई। यानी ए प्लस बी अगर एक साथ काम करें तो एक दिन में चार यूनिट का काम करते हैं, वैसे ही बी प्लस सी अगर एक साथ काम करें तो एक दिन में तीन यूनिट का काम करते हैं। टोटल कितना काम है? थर्टी सिक्स यूनिट का। अब आगे हमारे क्वेश्चन में दिया हुआ कि A works for four days, A ने चार दिन काम किया, बी ने छह दिन काम किया, रिमेनिंग वर्क सी ने नौ दिन में किया। ये तीन वैल्यूज हैं हमारे पास। ठीक है, सो अब जो मैं आपको बताने जा रहा हूं उस चीज को ध्यान से समझना। ए प्लस बी एक दिन में करते हैं चार यूनिट मिलके, तो दो दिन में कितना करेंगे? दो दिन में आठ यूनिट का काम होगा। अब ये आठ यूनिट क्या है? ये ए प्लस बी का दो दिन का काम है। मैं ठीक कह रहा हूं? तो अगर मैं आपको ऐसा कहूं कि ये आठ यूनिट ए ने दो दिन में किया प्लस बी ने दो दिन में किया, तो जितना काम हुआ वो होगा ये आठ यूनिट। ये चीज ठीक है। ए का इंडिविजुअल काम दो दिन का और बी का इंडिविजुअल काम दो दिन का, उसको जब हमने सम अप किया हमारे पास आ गया आठ यूनिट। ये बन गया ए प्लस बी के दो दिन का काम। तो इसी पूरी कैलकुलेशन पे हम करेंगे हमारा क्वेश्चन आगे का सॉल्व।
अब हमें यहाँ दिया हुआ कि ए ने चार दिन काम किया, ठीक है, पर हमें पता नहीं है कि ए एक दिन में कितना यूनिट काम करता है। अगर हमें पता होता तब तो हम सीधा सीधा चार से मल्टीप्लाई कर देते, ए के चार दिन का काम आ जाता। पर हमें क्या चीज दी हुई है, हमें दी है कि ए बी के साथ मिलके एक दिन में कितना काम करता है। तो हम बी के काम को तोड़ लेंगे चार प्लस दो में, इस चार को हम इस चार के साथ एडअप कर देंगे तो ए प्लस बी का चार दिन का काम आ जाएगा। तो ए प्लस बी चार दिन में कितना काम करेंगे, अगर एक दिन में चार यूनिट करते हैं तो चार दिन में चार इंटू चार सोलह यूनिट काम करेंगे। छत्तीस में से सोलह यूनिट काम हो गया, बचा कितना, बीस यूनिट का। ये है हमारा रिमेनिंग वर्क। इतनी चीज क्लियर हुई। नेक्स्ट, बी के छह में से चार दिन तो निकल गए, बचे कितने, दो दिन। अब बी अकेला कितना काम करता है ये तो हमें नहीं दिया हुआ है, पर बी सी के साथ मिलकर कितना काम करता है एक दिन में वो हमें दिया हुआ है। तो हम भी वही चीज अप्लाई करेंगे, नौ को हम दो प्लस सात में तोड़ देंगे, इस दो को हम मिला के बी के काम के साथ बी प्लस सी के दो दिन का काम निकाल लेंगे। अगर बी प्लस सी एक दिन में तीन यूनिट कर रहे हैं तो दो दिन में कितने करेंगे, तीन इंटू दो which is equal to छह यूनिट। छह यूनिट इस बारह यूनिट में से निकल गया तो कितना बचा, चौदह यूनिट। इतनी चीज क्लियर हुई। अब चौदह यूनिट जो काम हो रहा है वो कर रहा है इकलौता बंदा जो कि है सी। कितने दिन में कर रहा है, ये रहे वो सात दिन, क्योंकि दो दिन तो हमने बी में ऐड कर दिए ना। तो चौदह यूनिट काम कर रहा है सी सात दिन में, तो एक दिन में कितना काम करेगा, सी का सेवन डे वर्क है फोर्टीन यूनिट, तो वन डे वर्क होगा fourteen by seven which is equals to two unit. तो वन डे वर्क यानी सी एक दिन में दो यूनिट का काम कर रहा है। इन्होंने पूछा है find in how many days C will complete the whole work. हमारा होल वर्क जो था यानी टोटल वर्क जो था क्वेश्चन के स्टार्टिंग में निकला था थर्टी सिक्स यूनिट। सी अगर एक दिन में दो यूनिट कर रहा है तो थर्टी सिक्स यूनिट कितने दिन में करेगा, thirty six divided by two which is equals to eighteen days. Question समझ आया कैसे हमने क्वेश्चन को तोड़ मरोड़ के अपना आंसर निकाल लिया, जो कि होगा हमारा option E eighteen days. Next question आपकी स्क्रीन पर है, आप क्वेश्चन को देख के बता सकते हो कि ये पाइप्स एंड सिस्टम का क्वेश्चन है। अगर आप इसे सॉल्व करना चाहते हैं तो आप वीडियो को पॉज करके इस क्वेश्चन को ट्राई कर सकते हैं। हम इसे one by one line by line पढ़ेंगे और सॉल्व करना शुरू करेंगे। हमारा क्वेश्चन कह रहा है कि pipe P and pipe Q alone can fill the same tank in 24 and 15 hour respectively. 24 और 15 आवर में P और Q एक टैंक को भर सकते हैं। तो यहां लिखा 24, यहां लिखा 15, जैसा कि हम नॉर्मल क्वेश्चन शुरू करते थे। R alone can empty same tank in 20 hour. R के ऊपर लगाया बार क्योंकि ये खत्म कर रहा है कितनी देर में, 20 आवर्स में, ठीक है। ये बार का मतलब है कि ये ड्रेन कर रहा है, तो इसका एलसीएम ले लेंगे, वो आएगा हमारा 120, तो आ गया 5, 15, 8 और 6। अब ये 6 जो है बार का है, यानी ये 6 ड्रेन कर रहा है, ठीक है।
नेक्स्ट लाइन कह रही है पी क्यू आर को खोला गया है ऑल्टरनेटिवली फॉर वन और ये ऑल्टरनेटिवली वाले क्वेश्चंस भी मैंने आपको करवाए हुए हैं। To fill the same tank in such a way that Q open in first hour, सबसे पहले खुल रहा है क्यू, then are, are है जो पानी ड्रेन कर रहा है, एंड then P, ठीक है, सबसे पहले ये खुल रहा है, फिर ये, फिर ये। तो हम क्या करेंगे कि तीन घंटे में हमारा कितना काम हो रहा है, पहले घंटे में आठ यूनिट, दूसरे घंटे में छह माइनस हो रहे बचे दो, और तीसरे घंटे में पांच दो में ऐड हो गए यानी सात। ये थ्री आवर्स का वर्क है जो सात यूनिट हमारा काम हो रहा है। ऐसे वाले क्वेश्चन में मैंने आपको बताया था कि जितना काम हो रहा है, जैसे एट प्लस फाइव हमारा थर्टी यूनिट काम हो रहा है, हम टोटल वर्क यानी वन ट्वेंटी में से वो चीज माइनस कर लेंगे। पर इस क्वेश्चन में ऐसा नहीं करेंगे। वो हम कब करते थे, जब हमारा पहले दो time टैंक फिल होने का काम होता था, यानी अगर हमारी पहले पाइप फाइव यूनिट वाली खुली होती, फिर एट यूनिट वाली खुली होती और थर्ड पाइप ड्रेन वाली खुली होती, तब हम एट प्लस फाइव करते। पर अभी क्या हो रहा है, अभी एट यूनिट से काम शुरू हो रहा है, उसके बाद ड्रेनिंग का काम शुरू हो रहा है, ठीक है। तो हम सिर्फ एट यूनिट माइनस करेंगे, वन ट्वेंटी में से वन, एट यूनिट माइनस किए तो हमारे पास आ गया एक सौ बारह। एक सौ बारह से पहले पहले सेवन के टेबल में क्या चीज आती है हम उस पर काम करेंगे, ठीक है। हमारे पास है कि तीन घंटे में सेवन यूनिट का काम हो रहा है, तो सेवन के टेबल में अगर हम देखा जाए तो सेवन टेन जो होता है सेवेंटी और एक सौ बारह तक जाना ना, सेवन सिक्स जा फोर्टी टू होता है, ठीक है। तो मैंने ये कैलकुलेशन क्या की, मैंने देखा कि सेवन टेन जो होता है सेवेंटी, अब हमारा कितने का गैप बचा, एक सौ बारह तक पहुंचना है ना, कितने का गैप बचा फोर्टी टू का, और सेवन सिक्स जो होता है फोर्टी टू, यानी ऑल इन ऑल हमारा सेवन इंटू सिक्सटीन करेंगे तो एक सौ बारह आ जाएगा। तो सेवन इंटू सिक्सटीन किया, यानी कि इधर थ्री इंटू सिक्सटीन होगा। इतनी चीज क्लियर हुई। हमारा time आ गया फोर्टी एट आवर्स में हम एक सौ बारह यूनिट्स भर लेते हैं। अब फोर्टी एट आवर्स में हमने एक सौ बारह यूनिट भरे। नेक्स्ट काम किसका होगा, क्वेश्चन शुरू हुआ था कि पाइप क्यू सबसे पहले ओपन होगी, तो पाइप क्यू जो है वो एट यूनिट का काम कर रही है, तो फोर्टी नाइन्थ our में हमारा एक सौ बारह में आठ यूनिट ऐड होगा तो एक सौ बीस यूनिट का काम कंप्लीट हो जाएगा। हमारा फोर्टी नाइन आ गया फाइनल आंसर, ठीक। सो बढ़ते हैं हमारे अगले क्वेश्चन की ओर। हमारा क्वेश्चन है ये रेशियो प्रोपोर्शन का, ठीक है। तो हम इस क्वेश्चन को करना शुरू करेंगे। Ratio between Mahesh and Suresh salaries was one year ago, यहाँ पे है वन ईयर अगो, ठीक है। One year ago the ratio between Mahesh and Suresh salaries was three is to five. तो हम क्या करेंगे, last year one year ago की बात करें, हम 2019 मान लेंगे। महेश की 2019 is to Suresh की 2019 की आ गई रेशियो थ्री इज टू फाइव। इतनी चीज clear. The ratio of their individual salaries of last year and present year is, Two is to three and four is to five respectively. इस लाइन का मतलब क्या है कि महेश की 2019 इज टू महेश की 2020 की सैलरी की रेशियो है टू इज टू थ्री, वहीं सुरेश की 2019 और सुरेश की 2020 की जो सैलरी है उसकी रेशियो है फोर इज टू फाइव। हमारे पास 2019 की सैलरीज दी हुई है महेश और सुरेश की, और 2019 और 20 की इंडिविजुअल इंडिविजुअल रेशियोज भी दी हुई हैं। तो हम सबसे पहली चीज क्या करेंगे, हम अपनी इन वैल्यूज को जो 2019 की वैल्यूज है इनके बराबर लाने की कोशिश करेंगे। कैसे, अब देखते हैं कैसे। हमारे पास यहाँ पर महेश की 2019 की सैलरी है 2, यहाँ पर महेश की 2019 की सैलरी है 3। इनको बराबर करने के लिए हम 2 से मल्टीप्लाई कर देंगे, इस वाले को हम 3 से मल्टीप्लाई कर देंगे, ये हो गया 6, ठीक है, और 3 टू ज़ा ये भी हो गया 6, यानी ये बराबर हो चुकी हैं। पर अभी हमने सिर्फ महेश को बराबर किया, सुरेश को बराबर नहीं किया। सुरेश की यहाँ पर है 5 यूनिट्स और यहाँ पर है 4 यूनिट्स। 5 फोर ज़ा होते हैं 20। अब ये 5 टू ज़ा अगर देखा जाए ये तो सिर्फ 10 ही बनाता है, यानी कि इसको 20 बनाने के लिए हम एक और 2 से मल्टीप्लाई करेंगे। अगर यहाँ एक और 2 की मल्टीप्लिकेशन हुई है तो वो इस चीज को भी तो अफेक्ट करेगी, तो इस चीज को भी कांस्टेंट करने के लिए हम यहाँ पर भी एक और 2 की मल्टीप्लिकेशन कर देंगे। अब हो चुकी है चीजें क्लियर। अब देखिए टू टू ज़ा फोर, थ्री ज़ा ट्वेल्व, टू टू ज़ा फोर, फाइव ज़ा ट्वेंटी। यहां पर देखते हैं थ्री टू ज़ा सिक्स, टू ज़ा ट्वेल्व, महेश की सैलरी हो चुकी है बराबर। अब हमें करनी है सिर्फ और सिर्फ सुरेश की सैलरी बराबर। तो सुरेश की सैलरी यहां पर है 4, यहां पर है 20, तो 4 को 20 बनाने के लिए हम 5 से मल्टीप्लाई कर देंगे। सुरेश की सैलरी हो गई यहां पर 20, महेश की सैलरी 12 मैच हो गई, सुरेश की सैलरी 20 मैच हो गई। अब हम इनकी जो बची हुई वैल्यूज है वो भी निकाल लेते हैं। थ्री टू ज़ा सिक्स और सिक्स थ्री ज़ा एटीन आ गया है महेश की 2020 की, वहीं सुरेश की 2020 की आ गई फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव। तो अब हम इन रेशियोज को ठीक से लिखते हैं। तो ये आई रेड जो पेन से आपको दिख रहा है, ये रेड कलर वाली है हमारी न्यू रेशियोज। हम पुरानी रेशियोज को अब भूल जाएंगे, अब सिर्फ न्यू रेशियोज पर काम होगा। तो अब आगे हमारा क्वेश्चन कह रहा है if their total salaries for present year are rupees इतनी। प्रेजेंट ईयर यानी 2020 की बात चल रही है। 2020 में महेश की सैलरी है 18 यूनिट, सुरेश की सैलरी है 25 यूनिट्स। तो 18 और 25 को जब हम ऐड करेंगे हमारे पास वैल्यू आ जाएगी 43। 43 की एग्जैक्ट वैल्यू क्वेश्चन में दी हुई है 43,000, हम कंपेयर कर लेंगे। 43 को हमने 43,000 से कंपेयर किया, 1 की वैल्यू आ गई 1,000। और इन्होंने पूछा है what is the present salary of Mahesh. Present salary of Mahesh क्या थी, 18 यूनिट्स। प्रेजेंट सैलरी यानी महेश 2020 की। तो हमारी 1 की वैल्यू अगर 1000 है, 18 की वैल्यू हो जाएगी 18,000, विच इज ऑप्शन बी हमारा करेक्ट आंसर।
सो, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि a person invested 2600 in is इतना इतना इतना, तीन हमारे पास रेट्स हैं at simple interest at the end of the year, यानी time आ गया हमारे पास वन ईयर का। He got same interest in all the three cases, यानी कि 2600 तीन हिस्सों में टूट रहा है और उन पर अलग अलग रेट ऑफ इंटरेस्ट लग रहा है। तो इस क्वेश्चन को कैसे करेंगे, हमने P1, P2 और P3 में तोड़ दिया 2600 को, यानी कि P1 plus P2 plus P3 की वैल्यू होनी चाहिए 2600। इतनी चीज हमें साइड पे लिख दी। अब P1 पे लग रहा है 4% का इंटरेस्ट, P2 पे लग रहा है 6 का और P3 पे लग रहा है 8 का। अब देखिए P1 पे 4% का इंटरेस्ट लगा तो वो बन गया हमारा 4P1, P2 पे 6% का लगा वो बन गया 6P2 और P3 पे 8% का लगा तो बन गया 8P3। ये बात चल रही है सिर्फ और सिर्फ इंटरेस्ट की। 4P1, 6P2, 8P3 है इंटरेस्ट। अब इन्होंने कहा है कि at the end of the year he got the same interest, यानी ये तीनों चीजें होनी चाहिए बराबर। 4P1 is equals to 6P2 is equals to 8P3, हमने 2 कॉमन लेके काट दिया। 2P1 is equals to 3P2 is equals to four P three आ गया हमारे पास। जब ऐसी हमारे पास इक्वेशन आती है तो P1, P2, P3 की वैल्यू निकालने के लिए हम क्या लगाते हैं, हाइड मेथड। तो P1 की वैल्यू क्या आई, 3 इंटू फोर, हाइड मेथड याद है ना। और P2 की वैल्यू क्या आई, 4 इंटू टू, और P3 की वैल्यू आई 3 इंटू टू। सो 2 हम अप, अपना काट देंगे, यहां से 2 गया, यहां से 2 गया, यहां से 2 गया। हमारे पास P1 is to P two is to P three आ गया six is to four is to three. अब मैंने आपके क्वेश्चन के स्टार्टिंग में बताया था P one plus P two plus P three है ट्वेंटी सिक्स हंड्रेड के बराबर, इसको हम ऐड करेंगे आएगा 13, 13 होगा 2600 के बराबर, 1 की वैल्यू आ गई 200। अब इन्होंने क्या पूछा है, the money invested in at four percent, four percent यानी कि ये P1 वाले की बात चल, चल रही है, तो मनी कितनी आ गई P1 वाले की, 6 यूनिट, 6 इंटू टू हंड्रेड, ट्वेल्व हंड्रेड आ गया हमारा फाइनल आंसर। कुछ नहीं किया, जो बेसिक होता था, जो प्रिंसिपल्स लिए हमने तीन, उस पे इंटरेस्ट लगाए, तो प्रिंसिपल पे जो इंटरेस्ट होता है वही होता है हमारा सिंपल इंटरेस्ट। फिर उनको रेशियोज में कन्वर्ट कर दिया हाइड मेथड लगा के, रेशियोज की वैल्यू 2600 के बराबर थी और वहां से हमने अपना पूरा क्वेश्चन सॉल्व कर लिया। सो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है an article was sold at profit of 12%, हमने सीपी मान ली उसकी 100, तो एसपी आ गई उसकी 112। If the cost price would be 10% less, यानी कॉस्ट प्राइस वो 90 की बात कर रहे हैं, and selling price would be 5.75 more. अब देखिए ये जो है ये सब एज्यूम्ड वैल्यूज हैं, पर यहाँ पर 5.75 जो है वो एग्जैक्ट वैल्यू है। हम एज्यूम्ड वैल्यूज में एग्जैक्ट वैल्यू ऐड नहीं कर सकते, तो फिलहाल हम इस पे काम नहीं करेंगे। हम आगे देखते हैं। The, there would be profit of 30%, यानी कि प्रॉफिट uh, हमारा कितना आ रहा है, 30% आ रहा है। जब हमारी सीपी थी 90, तो हमारी एसपी क्या होगी, हमारी एसपी होगी एक सौ सतारह, ठीक, इतनी चीज समझ आई। 90 पे हमारी एसपी आ गई एक सौ सतारह, तो हमारा प्रॉफिट हुआ तीस परसेंट का। अब इन्होंने क्या कहा था कि जो हमारी एसपी है वो 5.75 मोर होनी चाहिए पिछली एसपी के मुकाबले पे। तो पिछली एसपी 112 थी, ये वाली 117 आ रही है, कितना का इंक्रीज हो रहा है, पांच का इंक्रीज हो रहा है। पांच की वैल्यू आ गई 5.75, एक की वैल्यू आ गई 5.75 डिवाइडेड बाय 5। इतनी चीज क्लियर हुई। नेक्स्ट क्या कह रहा है, then at what price it should be sold to make 20% profit. Original price तो यही थी ना, इस पे अगर 20% का प्रॉफिट है यानी हमें 120 की वैल्यू निकालनी है, है ना, 120 की वैल्यू निकालनी है, 1 की वैल्यू है ये, हमें 120 की वैल्यू निकालनी है, तो मल्टीप्लाई कर देते हैं 5.75 डिवाइडेड बाय 5, फाइव वन ज़ा पॉइंट फाइव वन ज़ा ट्वेंटी फाइव, फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, ठीक। तो 120 इंटू वन पॉइंट वन फाइव की जब आप मल्टीप्लिकेशन करेंगे आपके पास आंसर आ जाएगा 138। तो हमारा ऑप्शन सी आ गया हमारा आंसर। समझ आई, बहुत इजी क्वेश्चन था। हमने सीपी ली 100, प्रॉफिट डाला उसमें, ठीक है, फिर सीपी को कम किया। नेक्स्ट हमें एग्जैक्ट वैल्यू दी थी, तो हम एग्जैक्ट वैल्यू को तो लिख नहीं सकते जो एज्यूम्ड वैल्यूज होती हैं उसमें, तो हमने इसको साइड पे रखा कि एंड में कंपेयर करेंगे इससे। फिर हमें प्रॉफिट आ रहा था ये, हमने जब देखा कि पिछली एसपी से नई एसपी कितनी ज्यादा है उसको हमने कंपेयर कर दिया इस एग्जैक्ट वैल्यू के साथ। फिर हमारा क्वेश्चन कह रहा था कि 20% अगर प्रॉफिट कमाना है तो हमारी एसपी हो जाती 120, हमने 120 की वैल्यू निकाल ली, खत्म। और इसी के साथ हमारा आज का पार्ट खत्म होता है, जो कि था पार्ट वन हाई लेवल मैथ्स का, जो कि आपके मेंस में आएगी, ठीक है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए। Thank you so much.